नमस्कार दोस्तों, pahadiayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने मूली का पौधा लेकर आया हूँ। ऐसे तो मूली को सभी जानते हैं, पहचानते हैं। तो दोस्तों, मूली के पौधा तो आप सभी लोग देखे होंगे, पहचानते होंगे और मूली खाए भी होंगे। तो मूली के फायदे आओ फटाफट जान लेते हैं कि आखिर मूली में क्या-क्या फायदे हैं। तो देखिए दोस्तों, कच्चा मूली खाने का बहुत फायदा है। जैसे मान लीजिए किसी को पीलिया रोग है या कमला रोग है, जॉन्डिस जिसे कहते हैं, तो आप सुबह सुबह खाली पेट बासी मुंह मूली, कम से कम दो मूली और उसके पत्ते चबा चबा कर खाएं तो आपका पीलिया रोग कुछ दिनों में ठीक हो जाएगा। दोस्तों, अगर किसी को पेट में गैस बनता है, बहुत ही अधिक बनता है, तो आप कच्चा मूली सुबह सुबह खाली पेट खाएं तो आपके पेट का गैस बनना बंद हो जाएगा। दोस्तों, यह मूली पेट के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। इसके सेवन से पाचन क्रिया मजबूत होता है, भूख बढ़ता है। दोस्तों, अगर किसी के पेट में दाने फोड़े फुंसी हो या फिर आंत में घाव हो तो मूली का रस निकालकर करीबन 50 एम एल सुबह सुबह खाली पेट सेवन करने से आंत के फोड़े फुंसी जख्म ठीक होते हैं और अल्सर रोग ठीक होता है। दोस्तों, मूली का तासीर ठंडा होता है, इसलिए मूली के सेवन से लीवर किडनी मजबूत होता है। और हाँ दोस्तों, अगर किसी के लीवर में सूजन हो या किडनी में सूजन हो तो मूली का रस निकालकर सुबह सुबह सेवन करें या फिर कच्चा मूली ही चबा चबा कर खाए तो भी फायदा होगा। दोस्तों, मूली जो है इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है, जिसके वजह से हमें जल्दी जल्दी सर्दी खांसी जुकाम नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, अगर आप हमेशा स्वस्थ रहना चाहते हैं तो मूली का सेवन आप कीजिए, कच्चा मूली का सेवन। दोस्तों, मूली के अंदर विटामिन सी की मात्रा भरपूर होता है, इसलिए अगर किसी का बाल झड़ता उड़ता हो तो वह मूली का सेवन करे, उसके बालों का झड़ना उड़ना रुक जाएगा। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को पेट के गर्मी की वजह से बाल झड़ने उड़ने लगता है, तो अगर आप मूली का सेवन करते हैं तो पेट ठंडा होगा तो बाल का उड़ना झड़ना रुक जाएगा। दोस्तों, जिस मूली को आप चबा चबा कर खाते हैं बड़े चाव से, इस मूली का बीज भी होता है। अगर किसी को दांत खाज खुजली हो तो आप मूली के बीज को नींबू के रस में पीस कर दांत खाज खुजली में लगाते हैं तो दांत खाज खुजली ठीक हो जाता है। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों मूली का बीज त्वचा रोग के लिए। दोस्तों, अगर किसी के बदन में सूजन है तो उस सूजन को दूर करने के लिए आप मूली के बीज दो ग्राम और तिल पाँच ग्राम दोनों को मिलाकर चबा चबा कर खाए और पानी पिए सुबह शाम दो टाइम, तो बदन का सूजन उतरता है, बदन का सूजन दूर होता है। दोस्तों, अगर किसी को हिचकी रोग परेशान करता हो तो मूली का जूस सेवन करे या फिर सूखी मूली का काढ़ा बनाकर 50 एम एल से लेकर 100 एम एल दिन में एक एक घंटा छोड़कर दो तीन बार इस्तेमाल करें तो हिचकी रोग शांत होगा, ठीक होगा।
दोस्तों, मूली के पत्ते या फिर मूली कंद को पीस कर रस निकाल लें और उस रस को, जैसे मान लीजिए 50 एमएल आपने रस निकाल लिया तो 50 ग्राम तिल के तेल में डालकर उसे पका लें। पकाकर जब मूली का रस तिल के तेल में जल जाए तो उस तेल को छान कर आप रख लीजिए। और फिर अगर कान दुखता हो तो दो दो बूंद कान के अंदर डालिए तो दुखता हुआ कान ठीक हो जाएगा। दोस्तों, मूली दो प्रकार का होता है, एक लाल मूली होता है और एक सफ़ेद मूली होता है। और हाँ दोस्तों, सफ़ेद मूली में भी दो प्रकार की मूली होता है, एक मीठी मूली होता है और एक चरपरी मूली होता है। चरपरी मूली के सेवन से सर्दी, खांसी, जुकाम ठीक होता है। मूली को खाकर चबाकर देख लीजिए, अगर चबाने पे जीभ में परपराहट होता है तो समझिए वही मूली है जो सर्दी को दूर करता है। दोस्तों, अगर किसी का स्वर भंग हो गया हो, गला बैठ गया हो, आवाज़ साफ न निकलता हो या कंठ रोग हो तो आप मूली के बीज को लाकर पीसकर पाउडर बना लीजिए। उस पाउडर में से पाँच ग्राम पाउडर या फिर दस ग्राम पाउडर गर्म पानी के साथ सुबह शाम सेवन कीजिए तो गला साफ होगा, कंठ सुधरेगा, कंठ रोग भी ठीक होगा। दोस्तों, छोटी मूली को छाया में सुखाकर पीसकर पाउडर बना लीजिए और एक ग्राम की मात्रा में सेवन करने से सांस रोग में फायदा होता है, जिनका दम फूलता हो, सांस फूलता हो। और श्वास रोग को ठीक करने का दूसरा उपाय भी यह है कि दोस्तों, पाँच एम एल मूली के रस में पाँच ग्राम सेंधा नमक, पाँच ग्राम शहद मिलाकर चाटने से भी श्वास नली में जो कफ होते हैं वह साफ हो जाते हैं और सांस लेने की दिक्कत दूर होता है। हाँ दोस्तों, पाँच सौ एम जी मूली के क्षार में एक चम्मच शहद मिलाकर चाटने से भी श्वास रोग में फायदा होता है। लेकिन हाँ, दिन में करीबन तीन चार बार चाटना पड़ता है मूली के क्षार में एक चम्मच शहद मिलाकर। तो जान लीजिए दोस्तों, यह मूली को मामूली मत समझना, बहुत फायदे का है मूली। दोस्तों, वात रोगियों के लिए मूली बहुत ही फायदेमंद होता है। मूली का सेवन जरूर करना चाहिए, सब्जी बनाकर खाना चाहिए या फिर कच्चा मूली चबाना चाहिए तो शरीर का वात दूर होता है इस मूली के सेवन से। दोस्तों, 20 एम एल मूली के रस में 50 ग्राम गाय का घी मिलाकर सेवन करने से बवासीर रोग ठीक होता है। और दूसरा उपाय बवासीर को ठीक करने की यह है कि मूली के पत्तों को छाया में सुखाकर पीसकर पाउडर बना लो। जितना मूली के पत्ते का पाउडर हो उतना मिश्री मिलाकर रख लो और 40 दिनों तक सेवन कीजिए 25-25 ग्राम सुबह शाम, तो भी बवासीर रोग ठीक होगा। दोस्तों, मूली के सेवन से पेशाब खुलकर होता है। अगर किसी को रुक रुक कर पेशाब होता हो या जलन होता हो तो वह मूली और मूली के पत्तों का सेवन करे या फिर 100 एम एल रस निकालकर डायरेक्ट पी सकता है। दोस्तों, यह मूली पाचन तंत्र को ठीक करता है, यह मूली ब्लड सर्कुलेशन को सही करता है, खून को साफ करता है, अगर किसी को ब्लड प्रेशर हाई होता है बार बार तो वह मूली का सेवन करे, उसका पाचन क्रिया सही होगा तो ब्लड सर्कुलेशन भी सही होगा तो बीपी रोग भी सही होगा। जो कि महीने में हज़ारों रुपया की दवा आप खा जाते हैं ब्लड प्रेशर रोगी तो ये अगर मूली का सेवन करे तो आपका वो पैसा बच जाएगा मूली के सेवन से। तो दोस्तों, गर्मी की सभी बीमारियों में आप मूली का उपयोग कीजिए और फायदे उठाइए। अगर थोड़ा सा काम करने पे किसी को अधिक पसीना आता हो तो वह मूली का सेवन अधिक से अधिक करे, उसके शरीर का तासीर ठंडा होगा, शीतल होगा तो उसे अधिक पसीना नहीं आएगा। और हाँ दोस्तों, मूली का एक और ज़बरदस्त फायदा मैं आपको बताता हूँ पुरुषों के लिए। जिन पुरुषों को शारीरिक कमजोरी हो, पर्सनल पार्ट कमजोरी हो, तो वह पुरुष मूली के बीज यानी 100 ग्राम मूली के बीज को 100 ग्राम तिल के तेल में पकाकर छान कर रख ले और अपने पर्सनल पार्ट में मसाज करे तो उसके पर्सनल पार्ट में ताकत आएगा, उसके पर्सनल पार्ट में टाइटपन आएगा मूली के बीजों के तेल बनाकर लगाने से। दोस्तों कभी कभी महंगी दवाई फेल हो जाता है, दस रुपया की दवाई काम आ जाता है। तो ठीक उसी तरीके से अगर किसी को पैरालिसिस लकवा लगा हो तो मूली का रस कम से कम 40 एम एल निकालकर दिन में तीन बार सेवन करे तो उसे लकवा में लाभ होगा, पैरालिसिस में लाभ होगा। दोस्तों मूली के बीज के बहुत सारे फायदे हैं। अगर किसी का लीवर तिल्ली का रोग हो तो आप मूली के बीज को लाकर पीस कर पाउडर बना ले, एक ग्राम के मात्रा से सेवन करना है दिन में दो तीन बार, तो लीवर तिल्ली का रोग ठीक होता है। दोस्तों मूली के अंदर विटामिन सी का मात्रा होता है, इसलिए अगर आंखों में कोई तकलीफ हो तो आप मूली का रस आंखों में काजल की तरह लगाते हैं तो आंखों का रोग ठीक होता है। तो हाँ दोस्तों, इस मूली को आप मामूली नहीं समझना, क्योंकि हमारे शरीर में होने वाले कई बीमारियों को नष्ट कर देता है यह मूली। आप मूली का सेवन कीजिए और फायदे उठाइए। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को अब हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो, तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, pahadiayurvedic.